नमस्ते दोस्तों, तो आज मैं यहाँ पर लेकर आ गई हूँ एकदम Real Tiramisu Cake. जी हाँ, आपने youtube पे बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, लेकिन मैं जिस तरीके से बनाती हूँ वो तरीका आपको अभी तक नहीं मिला होगा। और जैसा कि मैं हमेशा जो है फुल डिटेल दिखाने की कोशिश करती हूँ, और अभी तो थोड़ा सा मैंने शॉर्ट कर दिया है, लेकिन आप अगर मेरे पहले की वीडियोस देखेंगे ना तो आपको शुरू से लेके मतलब ए टू जेड मैंने यहाँ पर सिखाने की कोशिश की है कि कितना ग्राम प्रीमिक्स लेते हैं, प्रीमिक्स बनाते कैसे हैं, वो भी मैंने यहाँ पर आपको अपनी वीडियोस में दिखाया है कई बार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से कितना ग्राम मैंने प्रीमिक्स लिया। मैं बता दूँ आपको, क्लियर कर दूँ ये चीज़ कि ये जो केक है मेरे घर का केक है, <laughs> यानी कि मेरे बर्थडे का केक है। और इसमें मैंने थोड़ा सा चीज़ भी डाला है। ये देखिए मैं चीज़ यहाँ पर डाल रही हूँ और ये मैस्कापोनी चीज़ होती है। Real Tiramisu अगर आपको बनाना है ना तो आपको ये वाली चीज़ चाहिए। और ये देखिए यहाँ पर मैं एक टेबल स्पून से डेढ़ टेबल स्पून, ज़्यादा हो जाए कम ना हो, मतलब भर के आपको लेना है इसमें मैस्कापोनी चीज़। जी हाँ, तो देखिए अगर आपको एक्चुअल तिरामिसू बनाना है तो आपको ये वाली चीज़ ही खरीदनी पड़ेगी। ये बहुत ज़्यादा महँगी मुझे मिली, मतलब ये आपको जल्दी नॉर्मल शॉप में मिलेगा भी नहीं, प्रॉब्लम ये है। और इसको मैंने कब से मंगा के रखा था कि मैं अपने बर्थडे पर इसी को बनाऊंगी। और ये देखिए मैं जहाँ से सारी चीज़ें खरीदती हूँ ना, वहीं पर मुझे ये दिखा, तो मैंने <laughs> तुरंत से इसे मंगाया और इसको स्टोर करके रख दिया था फ्रिज में। और ये कोई किसी कस्टमर का केक नहीं है, तो इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही प्रीमिक्स के साथ बना रही हूँ। हाँ, तो मैं क्या कह रही थी कि अगर आपको Real Tiramisu खाना है ना तो आपको ये वाली चीज़ लेनी ही पड़ेगी, अदरवाइज़ कोई दूसरा ऑप्शन नहीं। तो ये देखिए हमारा केक भी बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुका है। और यहाँ पर आपको मैं बताऊंगी कि इस मेज़रमेंट के साथ कितने ग्राम का हमारा ये केक बनके रेडी हुआ था। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर, थोड़ी सी पिसी हुई चीनी भी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। ये जो है आप खड़ी शुगर भी ले सकते हैं, खड़ी शक्कर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसे मैं हल्का सा बॉईल करके ठंडा कर लूँगी। तो वो चीज़ मैंने यहाँ पर नहीं दिखाई है। एक्चुअली सारी चीज़ें शूट करना मतलब एक अकेले के लिए मुझे थोड़ा सा मुश्किल होता है। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं ना, ये लगभग 220 ग्राम के लगभग मेरे पास ये क्रीम थी। और ये आपको हल्की सी येलोइश दिख रही होगी क्रीम कलर की। एक्चुअली क्या है ना कि ये इसमें मैंने थोड़ा सा दूसरे कलर का क्रीम भी मिला दिया। ये मेरे घर का ही था तो बिंदास थी मैं। और यहाँ पर मैंने कितना मैस्कापोनी चीज़ मिलाया है वो भी आप यहाँ पर मेजरमेंट देख सकते हैं। और ये देखिए मैं हमेशा जो है इस तरीके से कंडेंस मिल्क मिलाती हूँ। और ये देखिए मैस्कापोनी चीज़ काफ़ी महंगी होती है, मैं इसे अच्छे से कवर करके रखूँगी इसको डीप फ्रीज़र में और कोशिश करूँगी कि 15 से 20 दिन में इसे कंज्यूम कर लूँ। और बस इसे अच्छे से एक बार इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर देना है। देखिए, आप शुगर मिलाएँगे अलग टेस्ट आएगा, आप कंडेंस मिल्क मिलाएँगे ऑसम टेस्ट आएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे कहने पे, आपको सच में बहुत अच्छा लगेगा। और कल जो मैंने वीडियो अपलोड की थी कुकीज़ की, मुझे इतने अच्छे कमेंट आए, बहुत कम ही आए हैं <laughs> लेकिन अच्छे आए हैं। उनकी रेसिपी अच्छी बनी और मैंने कहा था ना ये नो फेल रेसिपी है, बहुत अच्छी बनेगी, आप दोबारा से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप सेलिंग पर्पज़ से बना रहे हैं तो वो भी मैंने प्राइस भी उसमें बताई है, तो आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। और उस तरीके से कभी भी आप बनाएंगे ना तो आपकी कुकीज़ बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। देखिए, मैं कोई भी इस तरीके से ऐड नहीं करती कि two ingredients cookies, one ingredients cookies. आपको एक्चुअल जो परफेक्ट चीज़ें होती हैं ना वही डाल के रियल कुकीज़ बनेगी और बाकी सारी चीज़ें तो बस मोह माया है। तो ये देखिए, मैं जो कॉफ़ी मैंने बनाई थी ना उसी से मैं यहाँ पर अपने केक को सोक करूँगी। एक्चुअली तिरामिसू जो है, ये Tiramisu Cake है। आप तिरामिसू भी एक होता है जो कुकीज़ से बनती है। मैं सोच रही हूँ कि बहुत जल्द उसकी भी वीडियो आप लोग के साथ शेयर करूँ और वो भी नो फेल ही रेसिपी होगी तभी मैं शेयर करूँगी, अदरवाइज़ नहीं करूँगी। क्योंकि जो चीज़ मैंने नहीं बनाई है कभी, मैं उसे, और वो ख़राब बन जाए तो मैं उसे शेयर नहीं करूँगी। तो ये देखिए सेकंड लेयर भी मैंने यहाँ पर रख दिया है और उसे भी एज़ यूजुअल मैं नॉर्मल जो कॉफ़ी पाउडर मैंने, सॉरी कॉफ़ी सिरप जो मैंने बनाया था ना, उसी से मैं इसे सोक करूँगी। तो बस अच्छे से हमें इसे सोक करना है। और आपको पता है मतलब मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी और मैंने ये चीज़ मंगा के रखी थी और मैंने एक दिन पहले ही इस स्पॉन्ज को बेक करके रख लिया था और मेरी दूसरे दिन तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब मेरे बर्थडे के दिन की, मैं सोच में पड़ी बनाऊँ नहीं बनाऊँ, और स्पॉन्ज भी बेक करके मैंने रखा था और चीज़ भी मंगा के रखी थी, तो मुझे लग रहा था कि नहीं मुझे बस बना ही लेना चाहिए। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो केक बेस है मैंने रिसेंटली अमेज़ोन से मंगाया है, ये यूज़, रीयूजेबल है। तो आप इस पे किसी भी तरीके से केक बनाइए, वॉश करके रीयूज़ कीजिए। बहुत ही मतलब मैं इस तरह की चीज़ें कलेक्ट करना पसंद करती हूँ। एक्चुअली मैं पेस्ट्रीज़ के भी ऑर्डर लेती हूँ, मीन्स ऐड करती हूँ। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है कि पेस्ट्री के ऑर्डर्स कैसे लेने हैं, कितने में सेल करना है, क्या करना है, तो आप ज़रूर जाके देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प होने वाला है। और आपको पेस्ट्रीज़ के ऑर्डर गारंटी मैं देती हूँ कि आपको पेस्ट्रीज़ के ऑर्डर आएंगे। जिस तरीके से मैं अपने ऑर्डर्स लेती हूँ ना, वो तरीका आप, आप अपनाएंगे तो आपको पेस्ट्रीज़ के ऑर्डर आएंगे।
देखिए, शुरुआत में कोई भी जब एक नए जगह से केक, कुछ भी खाने की चीज़, कुछ भी चीज़ें लेता है तो वो थोड़ा-सा सोचता है कि पता नहीं इनका टेस्ट कैसा होगा, क्या होगा। तो आप अगर चाहते हैं अपने टेस्ट को लोगों तक पहुंचाना तो आप पेस्ट्री बनाकर सेल कीजिए, आप कप सॉरी ये जो जार केक होता है वो बनाकर सेल कीजिए। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है लोगों को अपना टेस्ट दूसरे तक पहुंचाना। और आपको पेस्ट्री के ऑर्डर कैसे मिलेंगे वो भी मैंने शेयर किया है उस वीडियो में, तो आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। और देखिए, किसी ने मुझसे कपकेक की रेसिपी पूछी थी, मैंने दो तीन बार मैंने कपकेक्स की रेसिपी शेयर की है, दोनों ही अलग-अलग तरीके के हैं, तो आप जाके वहाँ पर देख लीजिएगा। अभी रिसेंटली तो कोई ऐसा कपकेक का ऑर्डर नहीं है। और हाँ, एक बार मैंने बल्क में कपकेक्स बनाए थे, तो कैसे सेल किया, कैसे पैकिंग की, अ, अच्छे से सारी चीज़ें मैंने उसमें डिटेल में बताई है, तो आप वो भी जाकर देख सकती हैं। तो ये देखिए, बातों बातों में जो है हमारा ये केक जो है क्रम कोट हो चुका था और फाइनल आइसिंग भी मैं इसके ऊपर कर रही हूँ। और देखिए, जब भी हम इसके ऊपर डस्टिंग करते हैं कोकोआ पाउडर की ना, तो आप स्वीट कोकोआ पाउडर सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। मेरे पास नहीं था तो मैंने नॉर्मल जो कोकोआ पाउडर मैं यूज़ करती हूँ केक बेकिंग में, वही मैंने यूज़ किया है। आप कैडबरी की जो कोकोआ पाउडर आती है ना, काफ़ी स्वीट होती है, आप वो यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर आपको सच्चाई बता दी है, आप उस तरीके से ही अपने इस Real Tiramisu Cake को बनाइएगा। और अपने ये देखिए, आपको साइड में दिख रहा होगा, लगे तो आप जूम करके देख लीजिए कि मैं कौन सा कोकोआ पाउडर यूज़ करती हूँ। ऐसे इसमें जो है ना 800 लिखा हुआ है, जो कोकोआ पाउडर का नाम है। एक्चुअली इसमें ना नंबर्स भी होते हैं, तो ये जो 800 है, मैं इसके पहले 900 उस पर लिखा हुआ होता था, तो वो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक होता था, तो मुझे मिला नहीं इस बार, तो मैंने इसी को यूज़ किया है। और ये देखिए, हमारा केक, Real Cake तिरामिसू वाला बनके रेडी हो चुका है।
और अगर।
आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।